टीम इंडिया ने दूसरे वनडे में वेस्टइंडीज को दो विकेट से हराकर सीरीज अपने नाम कर ली है। दोनों टीमों के बीच खेला गया दूसरा मैच काफी टक्कर का रहा। इस मैच में वेस्टइंडीज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 50 ओवर में 311 रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया था। टीम इंडिया के लिए ये टारगेट काफी मुश्किल लग रहा था, लेकिन तीन खिलाड़ियों ने इसे टीम के लिए आसान बना दिया। इस मैच में टीम इंडिया ने दो विकेट से जीत हासिल कर सीरीज को अपने नाम किया। दूसरे वनडे में टीम इंडिया की जीत के सबसे बड़े हीरो ऑलराउंडर aksharpatel रहे। aksharpatel पिछले कुछ मैचों से लगातार फ्लॉप हो रहे थे, लेकिन उन्होंने सही मौके पर फॉर्म में वापसी की। इस मैच में उन्होंने शानदार गेंदबाजी करते हुए 9 ओवर में सिर्फ 40 रन देकर एक विकेट अपने नाम किया। वहीं साथ ही दबाव में बल्लेबाजी करते हुए 35 गेंदों पर नाबाद 64 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली और टीम इंडिया को जीत दिलाई। इस शानदार खेल के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच से नवाजा गया। दरअसल ये मुकाबला काफी हाई स्कोरिंग था। दोनों ही टीमों ने 300 रनों का आंकड़ा पार किया, लेकिन टीम इंडिया का एक तेज गेंदबाज इस मैच में शानदार गेंदबाजी की और वेस्टइंडीज के बल्लेबाजों के लिए काल साबित हुआ। ये गेंदबाज कोई और नहीं बल्कि shardulthakur है। शार्दुल इस मैच के सबसे सफल गेंदबाज रहे। उन्होंने 7 ओवर में 7.71 की इकोनॉमी से 54 रन खर्च किए और 3 विकेट अपने नाम किए। शार्दुल के अलावा इस मैच में किसी भी गेंदबाज ने 2 से ज्यादा विकेट हासिल नहीं कर पाए। इस सीरीज में विराट कोहली की जगह खेल रहे shreyasiyer ने लगातार दूसरे मैच में गदर मचाया है। shreyasiyer ने इस मैच में 71 गेंदों में 63 रनों की पारी खेली। ये उनका लगातार दूसरा अर्धशतक था। shreyasiyer ने पहले मैच में भी 57 गेंदों में 54 रनों की पारी खेली थी। दूसरे मैच में shreyasiyer के अलावा संजू सैमसन ने भी अर्धशतक की पारी खेली। उन्होंने 51 गेंदों पर 3 चौकों और 3 छक्कों की मदद से 54 रन बनाए। Desk report, DK News.